Welcome to my channel AAJ KYA BANEGA। ये हैं बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी पकौड़े, लेकिन मैं बता नहीं रही हूँ किस चीज़ के। तो आइए बनाते हैं। बनाना है तो बताना भी पड़ेगा। मैंने यहाँ पर लिया हुआ है हाफ़ के जी kathal. इसको मैंने बॉईल किया है बिना किसी नमक वमक के, सिंपली पानी से, बहुत कम पानी डाला है, आधा ग्लास पानी डालकर मोटे तले के कुकर में एक फुल सीटी आने के बाद धीमा करके एक सीटी और दिलाई है और फिर इसको निकाल कर बीज अलग कर दिए हैं। बीज के ऊपर से छिलका उतार दिया है। बीच में कहीं पर भी छिलका नज़र आए तो वो भी हटा देंगे, निचोड़ करके रख लेंगे। ये पानी फेंकना नहीं है, यही पानी हम यूज़ करेंगे इसी kathal को अच्छे से पीसने के लिए। पानी अगर पूरा ज़्यादा लग रहा है तो थोड़ा सा कम कर सकते हैं, लेकिन इसे पीसना है बहुत ही अच्छे से। अच्छे से पिस गया है, सारा पानी यूज़ कर लिया। आधी चम्मच नमक और डाल रही हूँ, पहले भी नमक डाला था। आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया, आधी चम्मच गरम मसाला, तीन चार चम्मच भर के बेसन। बेसन को भूने बिना ही डाल दीजिए। एक से डेढ़ चम्मच लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे लगातार चलाते हुए बहुत ही मिक्स हुआ बैटर बनाएंगे। आप इस बैटर को चाहें तो मिक्सी में घुमा सकते हैं, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक होगी तो आप इसे नहीं घुमा पाएंगे, इसलिए हाथ से फेंटते रहिए। मसाले ऐड ऑन किए हैं मैंने, टेस्ट करके देखा तो मुझे मिर्च कम लगी, नमक कम लगा, वो भी डाल दिया है और जीरा भी डाल दिया है थोड़ा सा, भुना जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे फेंटना है, बहुत फेंटना है, जितना आप वड़े बनाने के लिए फेंटते हैं उतना ही फेंटना है। फेंटने की वजह से इसके अंदर बहुत अच्छे से एरिएशन होगी। जितनी ज़्यादा इसके अंदर एरिएशन होगी उतने ही लाइट वेट और क्रिस्पी पकौड़े बनेंगे। अराउंड फाइव टू टेन मिनट्स इसको फेंटने के बाद गर्मा-गर्म सरसों तेल में हाथों की मदद से गोल-गोल बॉल्स डाल दीजिए। ये जो रेसिपी है ये मेरी मदर इन लॉ ने बनाई है, तो ये उन्हीं की स्पेशलिटी है। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको समझा रही हूँ कि उन्होंने किस तरीके से इस प्रोसेस को किया है। ये देखिए, वो अपने आप डाल रही हैं इनको और हाथों की मदद से एकदम बराबर गोल राउंड शेप के ये बॉल्स बन रहे हैं। एक्सपीरियंस की बात है, अगर आप नहीं बना पा रहे हैं एक जितने साइज़ के तो आप आइसक्रीम स्कूप की मदद से मेजर करके भी डाल सकते हैं। अभी ये तैयार नहीं हुआ है, एक बार ही पक गया है, हम इसे निकाल देंगे। ये देखिए, इस तरीके से बनाते रहिए, ऊपर से गोल्डन होने के बाद आप इन्हें निकाल दीजिए। ऐसा करने का एक साइंटिफिक रीज़न ये है कि ये जितनी देर तक निकला हुआ है उतनी देर तक ये अंदर ही अंदर पकेगा। जो तेल में गया हुआ है वो वैसे ही हीट से पक रहा है, लेकिन ये अभी अंदर से बहुत ही सोगी है, ऊपर से क्रिस्पी है। पक तो चुका है लेकिन हम इसे बहुत ही क्रिस्पी बनाने वाले हैं। इसके लिए हम इसे सारे पीस पीस कर हाथ से यानी कि दबा करके दोबारा से तलेंगे। ये एक तरह से kathal की टिक्की बन जाएंगी, या आप इसे पकौड़ी भी कह सकते हैं। ये देखिए किस तरीके से इसे हाथ से फ्लैट किया जा रहा है। इतना अच्छे से पकाइए कि इसके अंदर का जो वाइटिश थोड़ा कम पका हुआ जो गोल्डन नहीं है वो वाला भी बैटर बाहर की तरफ झांकने लगे। ये जो दरारों में से निकल के बाहर आ रहा है ये भी वापस तेल में जाएगा, बढ़िया से क्रिस्पी होगा, तब बनेंगी kathal की बढ़िया पकौड़ी। ये यूपी स्टाइल की एकदम यूनिक रेसिपी है जो मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखी है। आज आपके लिए स्पेशली वो बना रही हैं, तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जिससे उन्हें बहुत खुशी होती है। यूजुअली वो उतना नहीं बनाती हैं खाना, लेकिन कभी-कभी मेरे लिए एक आधी वीडियो शूट करने में हेल्प कर देती हैं। तो उनकी खुशी के लिए आप इनको वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, जिससे मैं उन्हें बता सकूं कि उनकी वीडियो काफ़ी आगे जा रही है, वो बहुत खुश होती हैं। ये स्पेशली रेसिपी उन्हीं की तरफ से है। ये देखिए कितनी बढ़िया से क्रिस्पी हो गई है यहाँ पर हमारी kathal की पकौड़ियाँ। ये आप बिल्कुल वैसे ही खा सकते हैं जैसे टिक्की खाते हैं आलू की। इसको दही वाली चटनी, इमली चटनी और साथ में हरे वाली ग्रीन चटनी के साथ वैसे ही सर्व कीजिए जैसे आपको पसंद आता है। इसमें ढेर सारा प्याज, उबला हुआ आलू मिक्स करके थोड़ी सी और पापड़ी मिला करके इसको चाट की तरह से भी सर्व कर सकते हैं। मैंने इसमें वो प्लेट तैयार नहीं की है, लेकिन ये सिंपल सी रेसिपी आपके सामने है। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं ये पकौड़े, बहुत ही टेस्टी हैं, क्रिस्पी हैं। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करके शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं एक और नायाब रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.